दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले ज़रा इन मोहतरमा की दो बातें सुन लीजिए।
Um, use a lot of like uh, elementary school math. Being comfortable with risk is very important. <laughs> Um, we tend not to have things like stop losses. I think those aren't necessarily great risk management tools.
तो इस वीडियो में जो लेडी दिखाई गई है ये कैरोलिना है, जो कि एलामेडा रिसर्च की सीईओ है। एलामेडा रिसर्च वही FTX की इन्वेस्टमेंट आर्म है जिसकी वजह से मेरे विचार से सारी जो भसड़ है वो हुई है। 10 billion dollar of customer funds जो है इन्होंने मिसयूज़ किए हैं। और इन मोहतरमा ने जो बताया मैं आपको विस्तार से समझाऊंगा किस तरह से इन्होंने लोगों की इन्वेस्टमेंट्स को लाइटली लिया है। Millions ऑफ FTX जो हैं वो यहाँ से नहीं, इस समय जो ओनर्स हैं, Insiders हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, वो बहामास नाम के आइलैंड जहाँ पे केवल एक शहर से, एक देश से आप FTX से विड्रॉ कर सकते हैं, बाकी सारे FTX कंट्री से विड्रॉ रोक दिए गए हैं। सैम बैंकमैन फ्रीड, उनकी टीम ने, उनकी गर्लफ्रेंड ने बहुत बुरी तरह से मार्केट की ट्रस्ट ब्रेक करी है एंड उसका खामियाजा आप देख सकते हैं। मार्केट जो है वो पानी की तरह बह रहा है। रैपिड क्रैश फिर से इस इवनिंग में आए हैं, इसको फटाफट से कवर करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए समझने के लिए कि क्रैश और कितना बुरा जा सकता है, कितना पैसा FTX डंप करने वाला है या कर रहा है। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। आज आपसे मैं कुछ मांगूंगा नहीं, मुझे पता है आप लोग बहुत परेशान हैं, तो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, केवल इतनी गुजारिश है। तो प्राइस जो है कल मुझे दुख क्यों लग रहा है, कल का दिन इतना अच्छा था, सीपीआई का नंबर आया, स्टॉक मार्केट इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है, कल भी पंप किया 3-4%। Yesterday was the best ever day for S S and P 500 ever. Can you imagine? इस समय हमें छप्पर फाड़ के पच्चीस हज़ार डॉलर का लेवल तोड़ना चाहिए था अगर ये FTX का भसड़ नहीं होता। अब आप खुद अपने दिल पे हाथ रख के कर, कर, करके बताइए कि किसको पता था कि FTX होने वाला है। यार ये दो, ये हो क्या रहा है क्रिप्टो इंडस्ट्री के साथ, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। I can claim कि मैंने बहुत बुरे बुरे दिन देखे हैं 2017 में, तब मार्केट में कुछ भी नहीं हुआ करता था, कोई वॉल्यूम नहीं हुआ करती थी, बट ये तो ऑल टाइम लो है यार। मतलब इतना ट्रस्ट बिलीफ ब्रेक किया है SPX ने, सैम बैंकमैन फ्रीड ने, FTX exchange ने, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एक्सचेंज होने के बावजूद। जैसे मैंने कहा look at the stock market यार, कल की वीडियो में आप सुन लीजिए गौर से, मैंने कहा था कि 4000 तक S and P 500 जा सकता है और अभी जो है 4000 क्रॉस कर रहा है। कोर इन्फ्लेशन रेट एक्सपेक्टेशन से कम आया, हेडलाइन इन्फ्लेशन रेट बहुत ही कम आया, 7.7%, कोर इन्फ्लेशन 6.6%। अपेक्षा थी लोगों को, फोरकास्ट थी, पिछली, पिछले महीने आया था 6.6, लोगों की अपेक्षा थी इस बार 6.7 आएगा, 6.3 आया।
हेडलाइन इन्फ्लेशन 8.1 एक्सपेक्टेड था, 7.7 आया। फाइनली हम लोग इन्फ्लेशन रेट 8% से नीचे ला पाए हैं। It was time to celebrate guys and stock market is celebrating. और देखिए हमारे क्रिप्टो के साथ क्या हो रहा है। बहुत ही दुखद क्षण है, शर्म आती है, धिक्कार आता है सैम बैंकमैन फ्रीड पे, उनकी टीम पे, उनकी गर्लफ्रेंड जो उनकी इन्वेस्टमेंट रिसर्च कंपनी चलाती है अलामेडा रिसर्च, उसके बारे में भी बात करेंगे। खैर, पर टेक्निकल्स अब मैं आपको क्या ही बताऊं टेक्निकल्स, मतलब एटलीस्ट ये कह सकते हैं कि ऑरेंज बॉक्स प्रिवेंट कर रहा है प्राइस को नीचे जाने से। सत्रह पाँच पंद्रह सात सौ पचास वो बॉटम है, उसके नीचे नहीं प्राइस जाना चाहिए, अदरवाइज और बड़ा क्रैश आएगा। देखिए जैसे ही इन्फ्लेशन अच्छा आया, डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स ने गिव अप कर दिया। डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स वो बड़ा टूल था जो कमोडिटीज़ को, स्टॉक मार्केट को, रिस्क एसेट्स को, स्टॉक क्रिप्टो मार्केट को नीचे लेके जा रहा था। नाउ डी वाई एक्स यानी कि डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स डिक्सी ने नीचे जाना शुरू कर दिया है। उसके पास अगली सपोर्ट 103 के आसपास है। This is the time to celebrate. अगर जिनके पास स्टॉक है वो देख सकते हैं, भारत में भी अमेरिका में भी स्टॉक मार्केट बहुत अच्छा जा रहा है। और क्रिप्टो की किस्मत ख़राब कह लीजिए, मेरे विचार से हमें 25,000 से ऊपर होना चाहिए था with this kind of stock market pump, शायद या शायद 30,000 की तरफ भी बढ़ना चाहिए था। एंड अनफॉर्चुनेटली जो हमने सोचा भी नहीं था कि हम 15,000 की तरफ बढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल जैसे मैंने कल की वीडियो में कहा था, कल तो 17,000 भी अच्छा लग रहा था क्योंकि हम 15,000 जाते थे वापस आए थे, पर अब फिर से हम जो है 15,000 की तरफ देख रहे हैं। आज की मेरी वीडियो का सवाल, जो गिव अवे का सवाल होगा, वो भी यही होगा कि क्या हम 15,000 टच करेंगे, क्या ब्रीच करेंगे। S B F Sam Bankman Fried ने कल सॉरी बोल दिया, but sorry is not enough, right. He saying I been communicating, ये सब बकवास है। मुझे तो लगता नहीं कि हम लोग सेटिस्फाइड हैं इनकी इस मगरमच्छ के आंसुओं से। बहुत मैं ये ट्वीट पढ़ना भी नहीं चाहता, आप चाहें तो खुद एस बी एफ की ट्वीट पढ़ लीजिए ताकि एटलीस्ट आपको पता चले कि FTX officially bankrupt है, सैम बैंकमैन फ्रीड ऑफिशियली भगोड़े हैं, इनको डेफिनेटली जेल जाना पड़ेगा। ये लिक्विडिटी की लीवरेज के बारे में बात कर रहे हैं, सब बकवास। आई थिंक ये कह रहे हैं कि हमने सिर्फ 1.7x लीवरेज पे काम किया है, right. I don't think so, I don't think so कि इन्होंने कुछ भी अपना प्रॉमिस या एटिकेट्स या एथिक्स जो है वो डिलीवर किए हैं। At some point I might have more to say about a particular sparring partner, so to speak, but you know, glass hour for now, I'll say well played, you won. अब ये ब्लेम डालने की बात है कि ये <laughs> बाईनैंस पे ब्लेम डाल रहे हैं कि आप जीत गए वगैरह वगैरह वगैरह। बट चाहे मैंने आपको, अब अगर आप 3-4 दिन पुरानी वीडियो का टाइटल देखें, जब ये चीज़ शुरू भी नहीं हुई थी, मैंने इसको दो सांडों की लड़ाई बुलाया था। दोस्तों अगर आपने दो सांड की लड़ाई देखी है तो आपको पता है कि आसपास की सारी दुकानें, सारी मोटरसाइकिलें ध्वस्त हो जाती हैं। वो अपना सोचते हैं सांड, आसपास के मार्केट का नहीं सोचते हैं। और लिटरली यही अतिशयोक्ति 3-4 दिन बाद यहाँ काम आ रही है। अगर आपने वो 4 दिन पहले वीडियो देखी थी और आप सतर्क थे तो मैं खुश हूँ कि कुछ लोगों की जीवन में इससे फ़ायदा हो पाया।
बट इवेंचुअली मैं यही कहूँगा कि ऐसे मोड आते हैं क्रिप्टो मार्केट में, पहले भी आए हैं, मैंने कुछ देखे हैं, बट ये आपके लिए बाइंग की अपॉर्चुनिटी हमेशा बनते हैं। जैसे मैं कहता हूँ चार पाँच साल बाद, तीन साल बाद आपको ये सब चीज़ें जो है ना मजाक लगेंगी। वार्निंग लगातार ट्विटर पे दी जा रही है, insider are withdrawing millions of FTX as we speak, withdrawals are still open for insiders. जैसे मैंने कहा बहामास में क्या चल रहा है आप सुन के हैरान रह जाएंगे। बहामास में कुछ व्यक्ति ये तक कह रहे हैं कि अगर आप मुझे अपना FTX का बहामा अकाउंट, यूएस के लोग कहीं कह रहे हैं FTX का बहामा अकाउंट मेरे नाम पे कर देंगे, केवाईसी कर देंगे, तो मैं आपको एक लाख डॉलर दूंगा। ये मजाक नहीं है दोस्तों, वास्तविकता है, मैं आपको प्रूव के साथ बता सकता हूँ। अमेरिका में कई ऐसे बिलियनर्स हैं, इन अलगॉड को देखिए, आई रफली bought eight figures on FTX with KYC processing, feeling alive again. अब इन भाई साहब ने यही किया, इन्होंने कोई वहाँ पे फेक आदमी पकड़ा बहामास में, उसके नाम पे केवाईसी कराया और उससे जो है एट फिगर यानी कि होते हैं एक करोड़, एट फिगर्स का मतलब एक करोड़ डॉलर्स, यानी कि करीब करीब सत्तर से अस्सी करोड़ रुपए इन्होंने बहामास के थ्रू निकाले। अब इतनी बड़ी बड़ी शार्क्स और वेल्स जो है, अब इन्होंने एक ट्वीट भी किया था, if anyone helps me with the KYC on FTX, मैं एक लाख डॉलर देने को तैयार हूँ। I already submitted everything, I need some from FTX to process it. अब FTX के किसी एम्प्लॉय ने इनको हेल्प किया केवाईसी करने में, no DM needed any, any more. ये भाई साहब एलगॉड ने क्या किया, जो कोई वेल दिखाई दे रहा है, कुछ अमीर आदमी दिखाई दे रहा है अमेरिका में बैठा हुआ, इन्होंने किसी को घूस देकर किसी FTX के एम्प्लॉय के थ्रू या किसी बहामास के रेजिडेंट्स के थ्रू FTX पे केवाईसी किया, बहामास का आईपी यूज करके, और अपने जो क्रिप्टोस थे वो विड्रॉ करवाए। शेम, छोटे-छोटे लोगों का जिनके सौ सौ दो दो सौ डॉलर अटके हुए हैं वो नहीं निकलवा पा रहे हैं, और ऐसे लोग जो बड़े बड़ी मछलियां हैं ये मिलियंस ऑफ डॉलर्स निकलवा पा रहे हैं। इससे क्या पता चलता है दोस्तों, अपने क्रिप्टो एक्सचेंजेस पर मत रहने दें। अपने क्रिप्टो अगर आपके एक्सचेंज पर पड़े हैं, जब भसड़ मचेगी तब आप अपनी एक्सचेंज से नहीं निकलवा पाएंगे। ऑल्दो मुझे प्राउड है इस बात का कि मैं चार दिन से वार्निंग दे रहा हूँ, मेरी हर वीडियो का टाइटल, डिस्क्रिप्शन, इमेज हर कोई बोल रही है FTX से दूर भागो। अगर फिर भी मेरे किसी भाई का FTX में पैसा अटका है तो मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे, मुझे बहुत खेद है, मैं आपकी पेन फील कर सकता हूँ, but this is what it is, right. Can anybody, can can anybody explain what is happening with this address? अब इस एड्रेस पे मिलियंस ऑफ यूएसडीटी निकाले जा रहे हैं, राइट। ऑल्दो ट्विटर के माध्यम से भी हम लगातार वार्निंग दे रहे थे, बट इस समय भी जब FTX कंगाल हो रहा है, बड़े लोग FTX के ऊपर से मिलियंस ऑफ डॉलर्स विड्रॉ कर रहे हैं। Can somebody stop FTX? क्या कोई, कोई एसईसी या कोई रेगुलेटर जो है इनको वार्निंग देकर इनके अकाउंट फ्रीज कर सकता है? क्योंकि इसका खामियाजा वो लोग, दोस्तों मैं जानता हूँ मेरे कई मित्र ऐसे हैं जिन्होंने क्रिप्टो में पैसा लगाया है मेरे कहने पर 2020 में, 2019 में, और वो रोज़ रोज़ चेक नहीं करते हैं, वो लोग रोज़ वीडियोस नहीं देखते देखते हैं, वो लोग रोज़ ये नोटिफिकेशन वगैरह नहीं देखते हैं। इमेजिन कीजिए अगर आज वो ये वीडियो देखते हैं मेरी और FTX से निकालने की कोशिश करते हैं अपना पैसा और वो फंस जाता है, तो कितनी दुखद बात है हज़ारों लाखों लोगों के लिए।
माइक्रो स्ट्रेटजी की बात कर लेते हैं दोस्तों before I talk about micro strategy OKX at least मेरी पसंदीदा एक्सचेंज इसलिए है क्योंकि उन्होंने, कल मैंने वीडियो में दिखाया, उन्होंने अपने पूरे क्रिप्टो फंड ट्रांसपेरेंटली ट्विटर पे पब्लिश कर दिए हैं। हमारे पास जितने लोगों ने पैसा लगाया है वो सब इस एड्रेस पर पड़ा है, आप देख लीजिए, आप इस एड्रेस को ट्रैक कीजिए। अगर हम यहाँ से विड्रॉ करते हैं तो हमें रेड फ्लैग कीजिए। I like it, I like it. बात करते हैं माइक्रो स्ट्रैटेजी के ऊपर। माइक्रो स्ट्रैटेजी, अफवाहें आ रही हैं कि माइक्रो स्ट्रैटेजी लिक्विडेट हो सकती है। दोस्तों मैं आपको आश्वासन देना चाहूँगा, माइ-, माइकल सेलर ने खुद भी आके बोला है, बट क्लियरली उन्होंने एक्नॉलेज किया है कि हमारा जो लिक्विडेशन प्राइस है वो तीन हज़ार पाँच सौ बासठ है, वो बहुत नीचे है बिटकॉइन का प्राइस। डेफिनेटली अगर माइक्रो स्ट्रैटेजी लिक्विडेट होता है, जिनके पास सबसे ज़्यादा बिटकॉइन है, तो मार्केट जो है वो शून्य की तरफ अग्रसर होगी। बट इन्होंने क्लियरली बोला है कि हमने बिटकॉइन को कोलैटरल की तरह यूज़ किए हैं, बट हमारा लिक्विडेशन प्राइस पैंतीस सौ बासठ है। क्या बिटकॉइन का प्राइस पैंतीस सौ बासठ जा सकता है? असंभव कुछ भी नहीं है ऐसी मार्केट में, दुख भरी बात यही है, बट मुश्किल है। पंद्रह हज़ार से पैंतीस सौ जाना उतना ही मुश्किल है, अगर मैं थोड़ा सा पन इंटेंडेड करके बोलूँ, जितना सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर से पंद्रह हज़ार जाना था। मुश्किल है पर इम्पॉसिबल नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पे सैम बैंकमैन फ्रीड की गर्लफ्रेंड की। सैम बैंकमैन फ्रीड और उनकी गर्लफ्रेंड वो बहामास में रह चुकी हैं, वो लोग रूममेट से। अब आप समझ सकते हैं कि क्यों बहामास से ही FTX exchange पर विड्रॉल्स इस समय अलाउ किए जा रहे हैं। दुनिया के किसी भी कोने में FTX exchange से आप विड्रॉ नहीं कर सकते, बट अगर आप बहामास में बैठे हैं तो आप कर सकते हैं। अब इससे आप क्या समझते हैं ये आप वीडियो को कमेंट में करके बताइए। और आज का मैं लगे हाथ गिव अवे सवाल भी पूछ लेता हूँ, जैसे मैंने आपसे दो सवाल पूछे हैं। ये वैसे उनकी गर्लफ्रेंड की प्रोफाइल, अगर आप जाके उनको गाली देना चाहें तो आप ट्विटर पे दे सकते हैं। दस बिलियन डॉलर इन्होंने वेस्ट किए हैं। आपको बताना है क्या बिटकॉइन के पैंतीस सौ बासठ जाने की अग्रसर होने के चांसेस हैं। इन फाइनल मैं आपको ये वीडियो प्ले करके बताता हूँ जो मैंने वीडियो के शुरू में प्ले करी थी, उनकी गर्लफ्रेंड कैसे मजाक बना रही हैं, कैसे अपनी प्रतिभा का बखान कर रही हैं कि कैसे वो लोग लो, लोगों के फंड्स यूज़ करके उनको मार्जिन ट्रेडिंग करके उल्लू बनाते थे। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद।
Yeah, absolutely could pull it off without my math degree. <laughs> Use very little math. Um, use a lot of like, uh, elementary school math. Being comfortable with risk is very important. <laughs> Um, we tend not to have things like stop losses. I think those aren't necessarily a great risk management tool. I'm trying to think of a good example of a trade where I've lost a ton of money. Um, well, I don't know. I probably don't wanna go into specifics too much with that. <laughs> Yeah, absolutely could pull it off.